कराची में सेनेटी स्टेंडिंग कमेटी जिलासवद मीडिया सांगाल बोलकंदे सुभाई गरु वजीर सोहल अनवर्सियाल चेवत राओ अनवार समेथ कानून जार लोहारी जवाबदार होंदाइन चाहे उकेर भुजन उननके गिर्फतार के विंदो जो भी पुलीस का कानून का मफरूर है वो सिंद गोर्मेंट के लिए वो एक मुल्जम है बले वो राओ अनवार हो कोई भी हो कानून से उपर कोई भी नहीं है यह हमारी पालिसी है की वाले मसले में जो इंक्वारी आफिसर थे उन्होंने जो जो इंक्वारी में रिकम्डेशन देजी हमने वो उस पे अमल किया आइंता भी जो इंक्वारी बेठे की पुलीस आफिसर जो इंक्वारी करना गिर्फतार करना यह पुलीस का काम है जो हमारे पास इंक्वारी आ वालों ने डारेंट एगेंसीज को लिख दिया जो गलत था अब CTD वालों ने जो प्रापर वे जो है तुरू प्रापर चेनल अभी तक उन्होंने एडाप नहीं किया है उसको आज हों डेपार्टमेंट के लिए लिख रहा है कि भाई प्रापर वे से जो प्रोसीजर होता है उसको फालो किया जाए तो गुम्तेलमान अन्वार इमाम लेते कारवाई करे रहा है हूं कमेशन वे जोड़ी विंदी सेनेट कमेटी जिलासबत अमक्यम जी सेनेटर नसरीन जलील पर मीडिया सागा लाएं देचेयो तो कमेटी वाकिये ते गंड़ती जायर कहिया है हो शहर एंसूबे जो पुट हो कमेटी ने अपनी गहरी तेश्वीश का इज़ार किया कि राव अन्वार अब तक लापता हैं जिन्होंने इनकाउंटर में नकीब अल्ला महसूद को शहीद किया था और नकीब अल्ला महसूद इस शहर का बेटा है हमारा बेटा है इस सूबे का बेटा है पूरे मुल्क का है राव अन्वार अब तक लापता हैं और तासूर यह है कि बासर लोगों ने उनको छुपा के रखता हुआ है इस तासूर को जायल होना चाहिए और इसकी बाकाइदा हमने चीफ मिनस्टर से भी होम मिनस्टर से भी और पुलिस से भी हमने कहा है कि इसको बाइनको से इन्सानी हकनवारी कमेटी में गरू वजीर आई पुलिजा आला अफिसर अरभ शरीक थे जिन कराची में पेश हैल वाकिन तेप ब्रीफिंग दिनी आई वाके में मुलवस जवाबदारन जी गिरिफतारी लाइक कोशिशन आई अमनमान बाबत सेनेट कमेटी के ब्रीफि टीवी नियूस कराची